फ्रेंड्स वेलकम और वेलकम बैक टू माई हैपी प्लेस माई टेरेस गार्डन में शिलपा भोपाल से कैसे हैं आप सभी लोग आशा करती हूँ गार्डनिंग में व्यस्त और मस्ती होंगे तो फ्रेंड्स यह वाले मेरे विंटर प्लांट्स जो मैंने आप लोगों के साथ लास्ट शौपिंग हॉल में मैंने शेयर व करे थे और इन को रिपॉर्ट करते ही हमारे हाँ पर तीन-चार दिन इतनी अच्छी बारिश गिरी है तिन-चार दिन हैवी रैन्फॉल कंटिनियस रैन्फॉल होती ही रही है तो प्लांट्स तो मेरे अच्छे से चल गए हैं कुछ प्लांट्स ये हैं और कुछ एक मेरे साल्विया के प्लांट्स उधर रखें वो भी आप लोगों को दिखाते हैं और देखिए कुछ साल्विया के प्लांट्स मैंने जो लिये थे वो मैंने यहां लगा दिये हैं और इनकी मैंने उपर से पिंचिंग भी कर दी देखिए जो फ भी दिलाए हैं तो वो तो और मैंने उनको कम से कम कम से कम 11 हीबिसकस के प्लांट दिलाएं लेकिन मेरे दिमाग से बिल्कुल स्किप हो गया कि मैं आप लोगों के लिए उसका वीडियो शूट कर लेती कि मैंने कौन-कौन से प्लांट परचेस करें और मैंने अपने लिए दो प्लांट लिये हैं और थोड़े बहुत दो तीन प्लांट और थोड़े बहुत कुछ मैंने फटिलाइजर लिये हैं तो वो आप लोगों के साथ श्रेयर करती हो मेरे माइंड से बिल्कुल ही स्किप हो लाइते हैं, अधर्वास शाम तक मैं हीबिसकस के वह पेंट हो जाते हैं और मेरे प्लांट के उपर आप देखिए धेरो सारी कलिया है डेली अभी गणपती में ये काफी सारे फ्लार्स मुझे निकाल कर दे रहे हैं और ये फ्लार मुझे बहुत अच्छा लगता है एक तो ये देसी वेराइटी है तो इसकी केर भी कम करनी पड़ती है और आप देखिए कितने बड़े साइस का इसमें भी फ् बॉट नहीं थी लेकिन जो दूपती उसमें भी आप देख सकते बाइस की हालत क्या हो गई है और कल रात में काफी बारिश के रही थी तो सुभे मैंने प्लार्न्स को वाटरिंग नहीं करी और देख सकते आप दिन भर में ही प्लांट्स की हालत कैसी हो गई है एक दम फ्ला इसे मेरी shopping है तो वो आप लोग के साथ share करती है तो देखिए friends जैसा कि मुझे हिबिसकस का बेहद शौक है बेहद शौक है तो सबसे पहला plant मैंने से हिबिसकस का ही लिया है हलाकि इस color का हिबिसकस शायद मेरे पास है जो जो मैंने हिबिसकस साथ दो लिये हैं दोनों के ही शायद मेरे पास पहले से plant है लेकिन फिर भी मैंने ये मुझे flower अच्छा लग और क्या होता है न कि जब हमारे यहां पर जरूरी नहीं है पर मुझे उन्होंने इसका 50 लगा दिया है और आप देख सकते इसमें कितने सारे कलिया है बहुत सारी कलिया अभी भी लगे और काफी healthy plant है देखे ब्रांचेज भी दो ब्रांचेज इसमें निकली होई है काफी अच्छा नीचे से प्लांट है यह तो यह मुझे पड़ा है 50 रुपीज का इसके बाद जो मैंने प्लांट लिया है वो है यह एक्जोरा का यलो एक्जोरा यह भी मेरे पास है मैं आपको रुकिये दिखाती हूँ यह यह कि Allo Xora का plant मेरे पास पहले से भी है और पता नहीं क्या इस plant के साथ है कि मैं इसको reporting भी कर चुकी है इसको कितनी बार अच्छे से fertilize किया है और इसको मैंने seaweed भी डाला हुआ है पर पता नहीं क्यों यह plant जो है यह ठीक से growth ले ही नहीं पाता है तो इसलिए मैंने same color का एक प्लांट बाकित हमारे घर में आके भी फूल दे ही देता है लेकिन फिर बीस में काफी सारी कलियां लगी हुए तो यह मुझे फ्लारिंग देगा ही देगा तो यह प्लांट मुझे पढ़ा है 60 रुपीज का और फिर इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट प्लांट लिया है वो भी एक हिबिसकस ही है और यह यह कलर भी मेरे पास है और यह देखिए इसकी शेड अलग है और इसका शेड अलग है और यह जब खिलने पर आता है तब एक साथ इतनी जादा फ्लारिंग देता है और जब हमारे गार्डन में प्लांट बहुत जादा फ्लारिंग करते हैं तो उस का मज़ा ही अलग होता है देखने का तो ये एक साथ बहुत जादा फ्लारिंग देने वाला प्लांट होता है तो देखिए अभी भी इसके उपर एक एक ब्रांच के उपर कितनी सारी कलिया अभी भी बनी हुई है और आप प्लांट की कंडिशन देख सकते हैं कितनी सारी ब्रा इसमें कम से कम चार पाइच ब्रांच निकली होई और नीचे से भी प्लांट अच्छा है. यह सुपली कटिंग से लगा हूँए प्लांट है यह तो जा सबस्टा एब निकाल के देता रहे और यह प्लांट मिय क्ली चैज करों आप मैं एक किलो नीमखली ली है और नीमखली शयाद उन्हेंने 40 रूपीस की एक केजी लगाई है और साथ में मैंने ली थी डियेपी का एक पैकेट ले लिया था जो मैं भी खोल के अपने प्लांट्स में थोड़ा थोड़ा डाल चुकी हूँ तो यह डियेपी भी मुझे 40 रूपीस आता है वही उनके पास रहता है पर इस बार उनके पास ऐसा पाउडर था तो मैंने पाउडर ले लिया आने वाले विंडर सीजन में हमको सरसोखली की बहुत ज़्यादा जोरत पढ़ने वाली है प्लस यह जो प्लांट्स वगरे हम रिपॉर्ट करते हैं इसमें भी मैं पुलियस की वराइटी उनके नरसरी में थी तो इसका मैंने एक तुकड़ा ले लिया है तो यह भी लगा लूँगी सीजन अच्छा है तो काफी अच्छे से यह लगी जाएगी बाकि यह कुछ पुदीने की दो तीन ब्रांच जोड़ ली थी मैंने मेरे हां का पुदीना ब आते जाते अब विंटर्स तक तो ऐसी छोटी छोटी शॉपिंग जो है वो चलती ही रहेगी और मेरे दिमाग से ही निकल जाता है कि मैं वीडियो बना लूँ अभी एकदम से ध्यान आ गया तो सुचा आप लोगों के साथ भी मैं शेयर कर देती हो तो बस फ्रेंड्स मेरे आज के वीडियो में इतना ही था अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा और कमेंट्स करके जरूर बताईगा कि आप लोगों को मेरा आज का वीडियो कैसा लगा जल्दी किसी नए वीडियो में के बाइब और क्यार्टिक टेर गर्ड़ करदें